Okay so guys welcome back to the channel guys. और यार गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यार अब हम काफ़ी सारे लोग बात करते हैं APUs के बारे में, आई जी पी यूज़ के बारे में, ठीक है। तो अब यार काफ़ी लोग फील्ड में नहीं होते तो मैं पता नहीं होता है कि यार एक आई जी पी यू क्या होता है और क्या पावर होती है आई जी पी यू की, जो कि तुम्हारे intel की तरफ से आते हैं, भले उनके intel के UHD graphics और तुम्हारे जो रेडियॉन amd की तरफ से वेगा ग्राफिक्स आते हैं, उन दोनों के बीच में। और मैं तुम्हें कुछ बेस्ट प्रोसेसर्स बताऊंगा आज के टाइम में इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स के साथ, जो कि तुम्हें जो है बजट लेवल की गेमिंग करा सकते हैं। सर गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ कि यार मेरा नाम है चेतन नामा और आप सब देख रहे हैं tech knight यूट्यूब चैनल, जहाँ पर हम बात करते हैं पीसी रिलेटेड कंटेंट गेमिंग की। अगर आपका इंटरेस्ट हो पीसी रिलेटेड कंटेंट गेमिंग में तो यार मेरे चैनल को देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So guys after short intro we will be right back. तो गाइस बेसिकली अब देखो क्या होता है, आई जी पी यू जो होता है ना, जो तो, जो कि तुम्हारा एक सेम डाई होती है जो कि तुम्हारे सीपीयू के प्रोसेसर चिप के पास में लगती है, एक जीपीयू प्रोसेसर चिप के डाई जो कि तुम्हारे गेम्स को रन कराने में मदद करती है, जो कि तुम्हें डिस्प्ले देने में मदद करती है। अब amd जैसी कंपनीज अपने लेटेस्ट सीरीज में उन चिप्स को जो है इतना पावरफुल कर रही है कि तुम्हें जो है लोअर एंड की गेमिंग करने के लिए जो है तुम्हें कोई अदर ग्राफिक्स कार्ड लगाने की जरूरत ना पड़े। एग्जाम्पल के लिए मैं तुम्हें सबसे बेस्ट एग्जाम्पल ले लेता हूँ, जब तुम्हारा Ryzen 3 2200G आया था, 3200G आया था, तो यार उन जीपीयूज पे vega 8 वाले ग्राफिक्स पे जो है तुम्हें आराम से जो है 1080p या 720p लोअर सेटिंग्स पे 60 फ्रेम्स का तुम GTA 5 आराम से खेल सकते थे। बट हम अभी की बात करें Ryzen 5 4000 सीरीज की या फिर Ryzen 5000 सीरीज की या फिर intel के लेटेस्ट 12 जेन की बात करें तो यार ये जो इंटरनल चिप्स हैं वो इतनी पावरफुल हो चुकी है कि वो तुम्हें आराम से 1080p resolution पे तुम्हें जो है बहुत ही अच्छे लेवल की गेमिंग यानी कि 1080p lower settings 40 to 50 FPS पे तुम्हारे गेम्स को चला देगी। अब एंजॉयबल परफॉर्मेंस के लिए तुम ऑब्वियसली ग्राफिक्स कार्ड बाय करोगे मार्केट में, बट अब ये जो प्रोसेसर्स आ रहे हैं नए जनरेशन के आई जी पी यू के साथ, ये जो है तुम्हारे लोअर एंड के ग्राफिक्स कार्ड को खत्म कर रहे हैं टोटली। अब खत्म कैसे कर रहे हैं बेसिकली, तो यार देखो मैं तुम्हें बताता हूँ यार, तुम ही दिमाग लगाओ कि जब तुम्हें कोई 20,000 का प्रोसेसर, 20,000 के ग्राफिक्स कार्ड, मतलब तुम्हारा 15 टू 20,000 के बीच में ग्राफिक्स कार्ड जैसी ठीक ठाक गेमिंग करा रहा है या फिर उससे ऊपर नीचे गेमिंग करा रहा है 10-20% के फर्क के साथ, तो why should you go for an extra graphics card, क्योंकि तुम्हें सिर्फ 10% परफॉर्मेंस का बम्प मिल रहा है उस प्राइस रेंज में, तो क्यों तुम एक एक्स्ट्रा ग्राफिक्स कार्ड लगाओ कि जबकि तुम आराम से बाय कर सकते हो एक APU, ठीक है। तो बेसिकली इन टर्म को APU बोलते हैं, जो कि थोड़े पावरफुल आई ग्राफिक्स के साथ आते हैं बेसिकली, ठीक है। तो मैं तुम्हें देखो कुछ प्रोसेसर्स बताता हूँ, तुम्हें स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। सबसे पहले हम amd की बात करें लेटेस्ट जनरेशन की, तो यहाँ पे जो है तुम्हें देखने को मिल जाता है Ryzen 5000 सीरीज का 5600G, seven hundred G, ठीक है। तो तुम्हें इस टाइप के जो है थोड़े बहुत APUs देखने को मिल जाते हैं। अब ये सारे ही पावरफुल APUs हैं, इन सारे APUs पे जो है तुम टेन एटी पी सिक्सटी फ्रेम्स या फिर फोर्टी टू फिफ्टी सिक्सटी फ्रेम्स की जो है लोअर लेवल की गेमिंग कर सकते हो, ठीक है। बेसिकली अब मैं तुम्हें बताऊं कि एक APU के साथ तुम्हें क्या चीज़ करनी चाहिए जिससे तुम्हारे गेमिंग में परफॉर्मेंस बढ़ जाए, ठीक है। तो बेसिकली AMD की कंडीशन में मैं बताऊं तो तुम AMD के APUs के साथ तुम लगा सकते हो एटलीस्ट सिक्सटीन GB of RAM, क्योंकि तुम्हारे प्रोसेसर की तो है अलग से कोई ज़्यादा बड़ी रैम नहीं होती, ठीक है। तुम्हारे ग्राफिक्स कार्ड की जैसे अलग से वी रैम होती है, वैसे तुम्हारे प्रोसेसर के आई जी पी यू को भी रैम चाहिए। तो रैम कहाँ से लेता है वो जो है कुछ amount of memory two G B four G B depends upon the processor to processor, या फिर तुम अपना जो है बायोस में जाके मैनुअली भी उस मेमोरी को चेंज कर सकते हो। तो बेसिकली तुम्हारा दो जी बी या चार जी बी की मेमोरी जो है तुम्हारे रैम से असाइन कर लेता है तुम्हारा आई जी पी यू, एंड वो वाले असाइन की हुई मेमोरी जो है तुम्हारा जो आई जी पी यू यूज़ करता है गेम्स को रन कराने के लिए एज अ वी रैम, ठीक है। तो ये कुछ वर्किंग हो गई आई जी पी यू यानी कि तुम्हारे ए पी यू वाले सी पी यू की, ठीक है। अब बेसिकली intel के केस में भी ऐसा ही कुछ होता है, तुम्हारे उनकी UHD की चिप्स अलग से लगी जाती है, बट intel की UHD चिप्स उतना पावरफुल नहीं होती जितनी कि तुम्हारी AMD की होती है बेसिकली, ठीक है। जैसे तुम अभी ट्वेल्व जेन देख लो, देखो ट्वेल्व जेन में भी तुम्हारा आई जी पी यू में जो कि तुम्हारे के सीरीज के सी पी यूज आते हैं, ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के हो गए या फिर तुम्हारे ऐसे जो के सीरीज के सी पी यू आते हैं उनमें भी तुम्हें जो है गेम्स देखने को मिल जाएंगे, बट तुम्हें उस लेवल का परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा। AMD क्या टारगेट करता है, AMD टारगेट करता है कि यार मैं अपने कस्टमर्स को अंडर रुपीस लाइक ट्वेंटी थाउजेंड या फिफ्टीन थाउजेंड बजट के अंदर कैसे प्रोवाइड करूँ, क्योंकि यार वी ऑल नो कि अब जो है तुम्हारा फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड वाला जो ग्राफिक्स कार्ड का सेगमेंट आता है ना वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। अब तुम्हें अच्छी गेमिंग करनी है तो at least you have to spend twenty five to thirty thousand for a good good for a good graphics card जो कि तुम्हें अच्छे लेवल की गेमिंग करा सके। उससे नीचे मैं तुम्हें रिकमेंड करूंगा यार, या तो तुम यूज्ड कार्ड ले लो, अगर तुम्हें यूज कार्ड नहीं लेना है तो बेस्ट सजेशन इज कि go with an A P U fifty six hundred G या फिर तुम्हें फिफ्टी सेवन हंड्रेड जी जैसे ए पी यू के साथ जा सकते हो, एंड इन फ्यूचर जो है तुम उसमें ग्राफिक्स कार्ड लगा के अपना अपना एंजॉयमेंट गेमिंग का एनहांस कर सकते हो। वेल सो गाइस, होप तुम्हें ये वीडियो देख के समझ में आ गया होगा कि यार एक APU और एक iGPU मतलब तुम्हारा क्या होता क्या है, बेसिकली कैसे वर्क करता है और कितना पावरफुल ये APU और iGPU होता है। अब देखो यार आई बटन में तुम्हें कुछ लिंक्स मिल जाएंगे वीडियो के, मैंने कुछ रिव्यूज़ किए हैं थर्टी फोर हंड्रेड जी को, फिफ्टी फोर हंड्रेड जी को, तो तुम वहाँ जाकर चेकआउट कर सकते हो। वेल सो गाइस, होप आपको आज का वीडियो पसंद आया, अगर पसंद आया तो लाइक करें, नहीं हो तो आप लोग सब्सक्राइब करें। अगले ऐसे वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।